Ranchi जिले के मांडर प्रखंड में दो दिवसीय मुड़मा जतरा मंगलवार से शुरू होगा। जतरा चालीस पढ़ा के पाहन पुजार द्वारा जतरा स्थल स्थित शक्ति खूंटा की पूजा अर्चना के बाद शुरू हो जाएगा। जतरा में खेल तमाशे, बिजली चालित झूले, मौत का कुआं, सर्कस, झूला, जादू के खेल व मनोरंजन के अन्य साधनों की भरमार है। सौंदर्य प्रसाधन, पारंपरिक वाद्य यंत्र, नगाड़ा, थांग, मांदर, कृषि उपकरण, शस्त्र, श्रृंगार प्रसाधन, खिलौने, फास्ट फूड, ई मिठाई समेत खाने पीने की सैकड़ों दुकानें लगी हैं। जतरा में झारखंड के अलावा पश्चिम बंगाल, ओडिशा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश के साथ ही नेपाल से भी लोग आते हैं। यहां से व्यवसायी भी आकर जतरा में दुकान लगाते हैं। दो दिनों के इस जतरा में लाखों का कारोबार होता है। वहीं केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने मंगलवार को दो दिवसीय मुड़मा जतरा का उद्घाटन किया। उद्घाटन समारोह में उन्होंने कहा कि मुड़मा जतरा मुंडा व उरांव का ऐतिहासिक स्थल है। यह वह स्थान है जहां से हमें प्रेरणा और ताकत मिलती है। हमारे पूर्वजों ने इसी स्थान पर समझौते के बाद अपनी यात्रा प्रारंभ किया था। यहाँ हमारी परंपरा व संस्कृति हर साल जीवंत होती है। हम इससे गौरवान्वित होते हैं। इसे हमें लगातार आगे लेकर चलना है। उन्होंने कहा कि हम शब्दों को इतिहास बनाकर जीने वाले आदिवासी हैं। यही हमारी पहचान व जीवन पद्धति है। मुड़मा जतरा संचालन समिति के संयोजक धर्मगुरु बंधन तिग्गा ने बताया कि जतरा में प्रशासन को हर तरह से सहयोग करने के लिए उनके दो हज़ार स्वयंसेवक मौजूद रहेंगे। प्रशासन की तैयारी का जायजा लेने के लिए रांची के सदर एस डी ओ दीपक दुबे, ग्रामीण एस पी नौशाद आलम व अन्य पदाधिकारी जतरा स्थल पहुंचे। एस डी ओ व ग्रामीण एस पी ने कंट्रोल रूम व अन्य व्यवस्था का जायजा लिया और जतरा में प्रतिनियुक्त पदाधिकारियों व कर्मियों के साथ बैठक कर जतरा स्थल में विधि व शांति व्यवस्था के संधारण को लेकर आवश्यक दिशा निर्देश दिया। दो दिवसीय जतरा के दौरान यातायात व्यवस्था को सुचारू रखने के लिए प्रशासन की ओर से एन एच पचहत्तर पर ग्यारह अक्टूबर से वाहनों का रूट डाइवर्ट कर दिया जाएगा। बताया गया कि लोहरदगा की ओर से आने वाले सभी वाहन टांगर बसली मोड़ से टांगर बसली बेड़ो होते हुए रांची की ओर एवं रांची की ओर से आने वाले सभी वाहन काठीटांड़ से ठाकुरगांव होते हुए अपने गंतव्य की ओर जाएंगे।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।